महंत स्वामी महराज जन्म जैन्ती परवना आ प्रथम दीव से अपने गुरुहरी महंत स्वामी महराज ना प्रारंभिक जीवन नो परीचे प्राप्त करीशू। अपने गुरुदेव महंत स्वामी महराज ना पुर्वाश रमना पिताश्री। सन 1931 मा शास्त्रीजी महराज नी आगना लेईने धर्मपतनी डाहिबा साथे तेवो जबलपूर पधार्या। अपने प्राण प्यारा गुरुदेव महंत स्वामी महराज नो त्या जबलपूर मा जन्मत है। जे स्थाने जे कक्षनी अंदर महंत समी महराज नो प्राकेट्य थाय। त्या आगल हमना ज तेर मी तारिक है तेवो नी चित्र प्रतिमा प्रतिष्टित करवा मावी छे। दर्शन त्यारापनने स्क्रीन उपर थही रहाचे। अगल शास्रीजी महराज चपईया यात्राए गया से त्यां थी पाचा फरता आ जबलपूर मनी भाईना घरे पधार्या। अगल शास्रीजी महराज साथे आशा भाई इश्वर भाय बदा हरी बकतो अता तो आशा भाई ये आच्छ महिना ना विनूने च्छ महिना नी उमरती त्यारे एमनी एमने शास्रीजी महराज ना खोडा मा मुक्या। अन एवक्ते शास्रीजी महराज एमनू नाम केशव पाडेलू। अन एवक्ते शास्रीजी महराज आप बाळक ने जोईने एमना पिताश्री मनी भाई ने कि देलू। के मनी भाई आ तमारों पुत्र मोटो थेईने संत बनशे औने संप्रदाईनी खूब महान सेवा करशे। त्यार्थीज शास्रीजी महराजे आमना साधू बनवानी अने एमना द्वारा महान कारियो संपन्न थशे एवा आशिरवादनी भविश्य वानी एमने करी दिदी हती। अवे शास्रीजी महराजे केशव नाम पाड़ियो पन बदाईना मुखू पर विनू चड़ी गए उतु। अमे वार्तालाब करे तो मोटे भागे हिंदी आने अंग्रेजी भाषा मा वार्तालाब करे आने घर मा गुजराती भाषा बोलाई। त्रोन भाषाओ नो एमने नान पन थी परीचे प्राप्त थेओ। त्यारपची सेंट नौर्बर्ट कॉन्वेंट स्कूल मा फेबरुआरी 1941 सुधी अभ्यास करे ओ। त्यारपची क्राइश्ट चर्च स्कूल मा डिसेंबर 1924 सुधी अभ्यास करे ओ। अने छल्ले क्राइश्ट चर्च बोईज सीनियर सेकंडरी स्कूल मा उग्णिसो एकावन सुधी तेओ ये अभ्यास करे ओ। पणवामा अत्यंत तेजस्वी हता। शालाने अंदर शिक्षको जे भणावे तो क्लास माज बद्धू यमने यादरी जे। एटले वांचनना खूब शोखीन वांचननू एमनू अंग अत्यार आपनने पुस्तक वांचता ए बाल विनू भाई देखाई छे स्क्रीनू पर तो वांचनननो एमने खूब शोख हतो पण घरे क्यारे भणवाना पुस्तको नावाचे। कानके भणवानू जे होई एक क्लास माज एमने याद रेगे होई एले घरे बीजा बदा सारा सारा पुस्तको थे हो वांचता है। गर्तमान पत्रों मा पाचो रसने छापाने अडे नहीं पन सारा पुस्तकों मा एमने खूब रूची अने ए वखत मा एमनी बुद्धी प्रतिभा एमनी याद शक्ती एकली तिव्र तो नानपण ना ए बीजा त्रीजा धुरण नी अंदर एमने जे कवीताओ मुखपाठ क पाची शालानी अंदर एमनु व्यक्तित्व हम्मेशा शांत क्यारे कोईनी साथे जगडो ने बद्धा साथे मित्रता विजा बधायने पना विनुभाईनी कम्पनी एमनी साथे रेवु गमे काणके भाशा एकदम मृदु अत्यंत प्रेमाल स्वभाव ओचा बोला शर्मा रमत गमत निवाद करिये तो फुटबोल, क्रिकेट, होकी आने बॉक्सिंग आ चार रमोतों शाला मा फरज जात हती ले तेवो ए रमता क्रिकेट मा तेवो सारा बॉलर हता आने फुटबोल रमे त्यारे लेफ्ट फूल बैक पॉजिशन पर तेवो रमता काडानी अने बॉड़ू पर शिक्षकना केवा थिये चित्र सारू दोरी आपता तो पेल्ले थी यमने चित्र दोरवामा फावट हती परन यमने चित्र दोरवामा अटे काई प्रोफेशनल ट्रेनिंग आगल क्यारे नाली दी यमने पूछवामा आविव के तमे चित्रो सारा दोर आता तो एक कड़ाने केम आगल नव धारी तो त्यारे महन सावी मारा जेव किदू तू के दोरी ए खारा पण आसकती नहीं तो आएक विशिष्ट वस्तू केवाई के जे आवडत होए एनी परिपुष्टी करवानी आमने लेश मात्र इच्छा नोती अने जीवन पाण विनु भाईये लखेला निबंध अने अमनु शुद्ध वर्तन जोईनेव कहेलू के यू आर गोईंग टू बी आप्रिस्ट एडले के तमे भविश्यमा एक धर्मना उपदेशक बन्छो प्रिस्ट बन्छो तो आरीते ओगणी सो एकावन सुधी जबलपूर मायमने अभ् कोई परीचाई ने, कोई योग ने, ब्रह्म सुरुप शासीजी मारत्या पधर्या एक वखत, पन त्यारे येमनी उमर मात्र 6 महीना नी हती, त्यार पची कोई संतोनो योग नेरले सत्संग ना कोई विशेश संसकार नता, साथे साथे बे वरस्तिया औने बाकी ना बे वरस यहां आनंदावी ने, NCC मा पने जोडायेला, अन्ने एमने एक वकरते वुश्मरन करता कईू तू, के NCC मा बंदुक चलावनी ट्रेनिंग आवे, एमा एमने 50 मा थी 59 पॉइंट प्राप्त थे आता, तो आ प्रकार नो एमनू जीवन हतू, पन ए जीवन नी अंदर, एक दि दसमी मेना रोज समाचार आविया, के ब्रमसरूप शासीजी माहराज सारंगपूर नी अंदर धाम्मा पधार्याजे, एले आखो परिवार, एक चोली आखो जे फढ़ियू हतू, ए बद्धाज सत्चंगी हो, निष्ठावन सत्चंगी हो, एले बद्धाज सारंगपूर आ चाही गेलो, अने विनु भाई ने सत्चंग नो कोई पूर्वा परी चाही नेई, एले ए पन थोड़ा निरुत साहा हता, के बद्धू शूँ छे, अची बद्धू समझवा माटे प्रयत्न करता था, एमा समाचार एवा मल्या, के शासीजी माहराज जे वचनाप्यूतू ये प्रमाने गढड़ा माँ हावे प्रतिष्ठा थावानी चे शिखर बद्ध मंदिर ने, बधात यां थी गढड़ा पधार्या, अने गढड़ा मूर्ती प्रतिष्ठा ना उत्सवे बधात यां पधार्या, क्या गुरु हरी महंत स्वामी माहराज ने, प्रमुक स्वामी मूर्ती याद हती है दर्शननी केवी छाप पड़ी अशेमना रदैनी अंदर तो स्वामी ये त्यारे लखेलू के गडपूर मा प्रतिष्टान ने आगले दिवशे प्रमुक स्वामी महराज साथे नी मुलाकातनी आ वाद छे। प्रमुक स्वामी मारी साथे हिंदी मा वाद करता हाता। परन्तु तेव मने ओलकता होए तेम लागिय। हुँपन एमने ओलकतो होए तेव लागिय। एमनी निकट मा आवता थोड़ी जिक्षणों मा अद्भूत अने दिव्य अनुभव थेय। वैशाखनी लू माथी उंचकाई ने हिमाली नी गुलाबी ठंडक मा मुकायो होव एवी टाढक थवा लागी। त्या तो एक मोटा हरी बकता आवया प्रमुक स्वामी ने तेमनी सर्भरामा जवानु थय। ने पलकारमा ते वो समीत करता जता रया। कोई ये कीमती वस्तु आँचकी लिदी होई तेम हुँ हेबताई गयो। आजू बाजू हजारो लोको हता। भूमा भूम अने कलशोर हतो छता हुँ एकलो पड़ी गयो हतो। मने ते समय थयलू के वाह आ साधू साचा। तो आ हती गुरुहरी प्रमुक स्वामी महराज नी महंत स्वामी महराज उपर प्रथम चाप। अबे गरडानो प्रतिष्टानो उच्छव कूरो थोयो बधा पाचा आनंद पधार्या अफ्रीकाना गणा बधा हरी बगतो गरडा प्रतिष्टा निमित्ते पधार्या था अन्ने एमा आनंद ना गणा बधा हरी बगतो था एलोकोनी इच्छा आती के योगीजी माराजनी प योगीजी माराज ना जाड़ा कपड़ा एकदम देशिये ने काठिया वाड़ी एमनी भाषा अने एकदम जुना परमहंस संतो जेवे एमनी रहनी करनी एले विनुभाई थोड़ा दूर दूर रहा करे पन तोई एमने विशेश जीकाई अनुराग थतो नो तो आठ दिवसना रोकान पछी ब्रह्म सुरूप योगीजी माराज त्यां थी विदाई थया योगीजी माराज जहरे विदाई थता त्यारे विनुभाई गोया तड़ावनी पाले बैठाता नजीक मांज तड़ाव शे योगीजी माराज जोई उटले अमने नजीक बोलावया weak marriages जिंग आटलू कईने योगी जी माराज तो आगण पधरी गया पड़ आ वारतालाप आ जी योगी बापाना शब्दो के भूल चुक थे वोई तो माफ कर जो ए विनु भाई ने एवा रदैमा लागी गया ए योगी जी माराज नी नम्रता एमनू निर्मानी पणू ए एमना चहरा उ उपर नू वात्सल्य ए प्रगाढ प्रेम ए एटलो बुदो एमने स्परशी गयो तो त्या तड़ावनी पाल उपर त्राण कल्लाक सुधी बैठा बैठा विनु भाई योगी बापानो जी विचार करो के के वी नम्रता के वी साधू ता के टली दिव्यता के वो प्रेम के वात्सल्य ए बुदो विचार करोने त्यारे योगी जी महाराज ने एक अमीट चाप यमना अंतरमा पड़ी गए अन्ने त्याथीज सत्संग मा यमनी विशेश गती थवालागी एले ओगणी सो एकावन ना वर्ष नो आ मे मैंनो खूब अगत्य नो पूरवार थे चार जेना रोज योगी जी महाराज आनंद पधार्या अन्ने त्रीसमी में जार योगी जी महाराज विदाय वक्ते माफी मागी ए घटना थी एमना जीवन मा संपूर्ण परिवर्त नावबानी शरूवात थे आ अनुभुती वर्णवता ते वो ये लखेलू कि योगी जी महार जीवन ना कैंद्र मा आवी गया सत्पूरुष नो आ प्रभाव चे ए ओडखाए तरत अज आपनू जीवन बदलाई जाए औने भगवान ने संत आपना कैंद्र मा आवी जाए आम तो महंत स्वामी महाराज ए अक्षर ब्रह्मत छे पन आ लोकनी द्रश्टी है जे आपनी गुरु शिष्च परंपराज के गुरु द्वाराज शिष्चन ने गिनान थाए एनू संबर्धन एनू संपोशन थाए एना माटे आगुनातित सत्पूरुषो आ प्रकारनी लीला करता होई छे बीजो एक प्रसंग एमना जीवन मा एज अरसानी अंदर बन्यों योगी ज माराज जनता एक्सप्रेस मां अमदावाथी मुंबई पधारता ता अने ए ट्रेन थोड़ी वार माटे आनंद उढीरें एटले बदा हरी बक्तो तियां आगल रेलवेस स्टेशन दर्शन माटे गया था बदा एनी भेगा विनु भाई पन त्यां गया था अवे अत्यंत श पुर्वनी ओल खान एटले एमना प्रत्ये विशेश स्नेह पहले थीज योगीज माज के विनु भाई आवया थे तर्ट ट्रेन माथी उबा थेईने योगीजी माज बोगी माथी बार निकड़ी जहां अगल विनु भाई उभाता त्यां योगी बापा गया अने त्यां ज माराजे तो पच्छी ट्रेन माँ बेसे ने विदाई ली थी पण महंत स्वामी माराज त्यार पच्छी लगबक पंदर थी वधारे दीवस सुधी रोज त्यां रेलवे स्टेशन ने जाए बाकड़ा उपर बेसे आने योगी जी माहराजे जे एमने सूख आप्योटू एम प्रमुक स्वामी महराज एमने ऐमने साधु थवानी प्रत्थमों बात करेली अटलादरा जन्मास्त मीना समये गया और त्यां थी पाठा फर्ताता एका दशिने दिवे तो आप यूवोको आणां दावता ता और प्रमुक स्वामी महराज ट्रेन मां ऐ अमधावात तरफ जता था यूवो को ये जोयू के बदा संतो पन छे तो विजा बदा यूवो को तो जया जग्या अमाले त्यां बैसी गया पन विनु भाई इस्पेशली जया प्रमुक स्वामी माराज थर्ड क्लास ना डब्बा मा बैठा था त्याहाँ जपोंची गया अमनी साथ है कानके पूर्वन नी ओल्खानती आकर्शन तो थेलू अन्य त्याहाँ अगर स्वामी है पन अमनी ओल्खानती इतले बहुँ सारी इरते अमने बदी वाद करी अन्य ए वक्ते जे वारतालाब थेयो योगी जी मारजनों महिमा पन बापा है त्याहाँ खूब कयो अमने अन्य त्याहरे स्वामी है महन स्वामी मारजने की धेलू के तमे साधू बनी जाओ बहु सेवा थेशे तो साधू थवानी प्रत्थम बात है अमने गुरुहरी प्रमुक स्वामी महराजे करेली पछी जारे यूओ को विदाई लेता आनन स्टेशन है क्यारे प्रमुक स्वामी महराजे छल्ले चल्ले बदायने कि धेलू के आजे एका दशी छे माटे कई खाता नहीं इतले उपवास करवानी शरुवात पन गुरुहरी प्रमुक स्वामी महराजे करावेली हवे आज वर्षे उगनी सो एकावन माज गौंडल मां अक्षर देरीनी अंदर योगीजी महराजे पन ब्रह्म सुरूप महन स्वामी महराज और सद्गुरु वर्य परंपुज डॉक्टर स्वामी बन्ने ने विनु भाई और रमन भाई ए बन्ने ने साधू थवानी वाद करेली अने त्यार्थी जे आमनू लक्ष स्पष्ट थे गयु के हवे तो आज आपनू एक लक्ष चे साधू थवानू से पन योगीजी महराजनू संकल पतो के भणेला गणेला ग्रेजुएट युवानों साधू बनावाज योगीजी महराजनी आगना हती के ग्रेजुएशन पूरू करीने आवज वल्लब विद्यानगर मां वीपी साइंस कोलेज मां प्री साइंस एक वरस सुधी तेवो भण्या अने आप प्री साइंस नो जे कोर्स करो एमा रमन भाई एटले के परमपुज डॉक्टर स्वामी एमना मित्र एककज बेंच उपर बनने बैसता पच्छी ए पूरू थायू एटले डॉक्टर स्वामी एमबी बीएस मा गया अने महंत स्वामी माराजे एग्री कल्चर मा एड्मिशन लिदू एननी पाच्छल पने एक कारण हतु के एग्री कल्चर मा भणवानो इटलो बधो भार ना होई एटले जारे इच्छा थाय त्यारे योगी जी माराज पासे दोडी ने लाब लेवा माटे जतुरेवाई अने बीजू त्यां सहशिक्षण नो तु एटले एमने जे त्याग ना पंथ उपर ब्रह्मचारी जीवन ना मारगे आगलवधवानो संकल्प कर्यो हतो तो एना माटे पाण आलाइन अनुकूल हती इटला माटे एमने एगरी कल्चर माँ एडिमोशन लिदू उगनी सो बावन नी अंदर आज अर्शानी अंदर अटला दरा माँ एक विशेश प्रसंग बनी गया अवे विनु भाई तो युवक्त तरी कया ता अने अटला दरा योगी जी माहराज ना दर्शन करवा माटे गया ता अने अटला दरा ने इंदर जो जुनी भोजन शाला आशे त्या विनु भाई उभा आशे अने योगी जी माराज एक हरी बक्त साथे त्यां आव्या अचानक रस्तो बदली ने सिद्धाज विनू भाइपासे गया अने योगी जी माराज एमने उकिदू कि तमारा द्वारा भगवान प्रगट रेश है। अने योगी जी माराज ना दर्शने पहुँची जाए। अने खास्तो विनू भाई ने गणी वक्त योगी जी माराज ए बे दिवस ना गणी वक्त त्रण त्रण दिवस ना एक वक्त तो पांच दिवस नो निर्जल उपवास करारे। तो आवी गूरु भग्ती योगी जी माराज मा एकली लगनी आमने लागी थी के आ संत माटे जीवन कुर्बान छे। तो ए संसकारो एमना मा पेल्ले थी उदै थेला आता एना पन आपने दर्शन थाए। आज अरसा दर्म्यान एमने घरे थी पन परवान गी लही ली थी। एमना मातरुश्री थोड़ा खचकाता आता पन एमने पन समझावी न एमने परवान गी लही थी। अमुक सगा वाला उने पन एव लागतू थी। सादू ना थाए तो सारू आटलो तेजस्वी युवान थे। अने बदा पन मानी गया अने छेवटे है। मार्च एप्रिल नी अंदर जारे अमनो एगरी कल्चर नो अभ्यास पोर्ण थे। छेलू पेपर आपिय। परिक्षा पूरी थे। अने कॉलेज ये थी सिधाज योगी जी माराज पासे गया। घरे पन ना गया। सिधाज योगी जी माराज पासे गया। अने बस एज येमनो गुरुहत्याग पची घरे गया आज ना थी। एगरी कल्चर मां बीएसी थाया येनू सर्टिफिकेट लेवा पान घरे के कॉलेज ना थी गया। छोड़ू ये छोड़ू पची क्यारे पूछू पन ना थी। तो आर इते येमने गुरुहत्याग करे अने त्यार पची योगीजी माहराज साथे विचरन मां जोड़ाएगी आने अने अनेक स्मृतियो योगीजी माहराज येमने आपी। वच्चे प्रमुक स्वामी माहराज साथे पन येमने विचरन करवानू थे। अने प्रमुक स्वामी माहराज नी पन प्रतिबाथी एक क्या मूर्ती पदराविती एना दर्शन करावया, शासी जी माराज सामे आंगली चिंदिन किदू, क्या शासी जी माराज ए आपना माबाप, पछी हरी भगतो सामे निर्देश करें करावधा हरी भगतो ए आपना परिवार, अन चात उपर आंगली करें ने किदू, कि आ आपन वन्ना दिवसे महा सूध बीजने दिवसे अक्षर देरीनी अंदर महंत स्वामी महराज ने पार्षदी दिक्षा आपी ने विनु भगत तरीके संभोध्वानू योगी जी महराजे चालू कर्यों परम्पुजे इश्वर्चरण स्वामी आ घटनानू निरूपन करता कैशे क कि कोई पुत्र वीहिन राजा होए अने अने साहिट वर्ष दिक्रो थाई अने राजा ने जटलो आनंद थाई एटलो आनंद ए दिवसे ब्रह्मसोरूप योगी जी महाराज ने थायो तो जारे एमने विनु भायने दिक्षा आपी ती पार्षदी दिक्षा अवे आ काची पार्षदी दिक्षा कांके महांसामी महाराज ने बे वकत योगी जी महाराज भायने विनु झारष पार्ष दिक्षा आपी चे तो आ दिक्षा समारंब पची 1596-ig PM साएट धर्म्यान यायोगी जी महाराज सा थे इजविच रन कर जेवाने द वासन दोवा थी मांडी ने ओलकता नथी, एव रूते योगी जी माराज रहता था, पने छेवते त्रनेक मैना पची भावनगर मा रिजहिंतिनो समयो हतो, आने त्यारे रातरे उपवासने लिधे, विनु भगतने पन उंग नहती आओती, योगी जी माराजे जोयू के आमने उंगननना थिया हती, आमने के तम्हें कसोटी मां पास थे गया। अची ओगणी सो ओगण साइंट साइंट दर्म्यां आफ्रिकाना प्रवास मा विनु भगत ने योगी जी माराज साथे लिधे लेगा। अने आत्यार आपणे चबी देखाई छे एयात्रा नी चबी छे आमा योगीजी माराजनी साथे हाथ माँ पोटलू लईने गूरुःभरी प्रमुक श्वामी माराज ना आपने दर्शन थाई छे सफेद वस्त्रों मा गुरुहरी महंत स्वामी महाराज छे अने जे युव के योगीजी महाराज नो हाथ पोकेडों से अरुन भाई इल्ले के सद्गुरु वर्य हुज इश्वर चरन स्वामी तो आ परदेश यात्रा मा पन साथे राख्या अने आफरीकानी यात्रा दरम्यान योगीजी महाराज ये कि दू तो के आपने मुंबई जही ने तरत अज दिक्षा आपी देवी से के तमे बे अरुन भाई पची महंत साभी महाराज ने बीजी वखत पार्शती दिक्षा पची महेंद्र भाई त्याग वलब समय आफरीकाती आवन आता अने चो यूवो को ये घाटको पर नी अंदर भणता था तो ये बधाई ने बेगा करी ने कूल नव यूवो को जेना आपने नव योगेश्वरो कहिए से तो योगीजी महाराज मुंबई पधार्या अने ओगनिसो साइठ नी अंदर अशाड सूध नौमना दिव से मुंबई मा पार्शती द दर्शन थे रहाजे दिख्षा अप्राप्त थे या पचि आप बधा संतो ने घाटको पर नी अंदर संस्कुत बणवा माटी योगीजी माराजे राखे अब घाटको पर माँ जे परिस्तिती मां संस्कुत बधा बढ़ता ता त्या मुश्केली नो पार नो तो पन महन साइ पन महन साइब त्या जमवा बेठा होई है त्यारे एकवारज पिरस्वा आवे भातने दाल मा मसालो नहीं वडी दाल मा धनेडा होई रोटली जाने प्लास्टिक नी अने जाडी तो आई मजा बहु आवती उपवास करता धारना पारना करता बधू योगी बापानी आगना गाटको पर मुकाया ते वक्तेज धारना पारना चालता हाता पणा कश्यू अगरू लागियू नथी बस मजा आवती योगी बापानी हूँ फनू भवाती पुरुपा द्रश्टी द्वारा योगी जी माराज साथे हताज वली दर अठवाडिये ते वो एकवार अमने पत् चेली छे अने पची छेवटे 161 नुए वरशावी गयू जेमा योगी जी माराज ने भागवती दिख्षा आपती ती अग्यार मी में 161 कड़डा मां कलश महत्सव हतो अने ब्रह्म सुरूप योगी जी माराज नी स्तित्तेर्मी जन्म जायंती हती त्यारे आबधाय ने भ मौडी तरीके महंत स्वामी महराज ने त्यां स्थापया ए वक्ते महंत स्वामी महराज नुँ दिख्षा आपीने केशव जीवन दास जी एवू नाम आप्योतु परन मुंबई गया अने बदायना मौडी महंत तरीके योगी जी माराज स्थापया एले योगी जी माराज आज एमने महंत स्वामी महंत स्वामी अवा नाम थी संबोधित करवानू शरू कर दिदू अने त्यार थी आज एमनू नाम वधारे प्रचलित थे गईू आपना प्राण प्यारा गुरुहरी महंत स्वामी महराज। प्रणी तरीके अमना मार्गदर्शक तरीके महंत स्वामी महराज त्यां बीराज या ओगनी सो सित्तिर ने अंदर विदेश यात्रा बीजी विदेश यात्रा है पन ते ओ पधार्या अने ओगनी सो एकको तेर मां छेवटे जे गुरुहरी ये उताना जीवन मां आटलू मोट परिवर्त नाणि होतूँ तया भ्रह्मसोरूप योगी जी महराज देहलिला संकिले लि दे योगी जी महराज ना अंतिम दिवसो माए प्रमुक स्वामी महराज ने महांस्वा مहार याद करता है बन्ने नो खूब महिमा कएता 23 جान्यवार ये योगी जी महराज जा बोलेला के मारा पची प्रमुक स्वामी छे ने मारा करता तमने सवाई उस सुख आपशे प्रमुक स्वामी तो मारू सर्वस्व छे एम कई ने योगी जी माराजे अंतिम श्वास आ धर्ती उपर लिए दा पची प्रमुक स्वामी जी माहराज आज संस्थाना गुरु पदे विराजमान थेया महन स्वामी माहराज माटे प्रमुक स्वामी माहराज ने गुरु तरीके स्विकारवालेश मात्र कठन नो तुकान के पहले थी जेमना अंतरमा प्रमुक स्वामी माहराज वसी गेला हाता है एमने पोतानी अनुभूती लखी से के प्रमुक स्वामी ए धीमे धीमे एवो उपाड करेो के खबर ज न पड़ी एमा जोड़ाय जवायू कारण मूल वस्तुतो एकज हती ने एतो मात्र चहरोज बदलायो हतो ले गुरुहरी योगीजी महाराज मा जेवी फ्रीती एमने हती एवी जमने प्रमुक स्वामी महाराज मा पन थही गई। 1131 मा योगीजी महाराज धाम्मा पधार्या एकको तेर थी सत्यो तेर सुधी गुरुहरी महान स्वामी महाराज मुंबई माज बिराजया अने बदा संतो नेमने तैयार करया। पधारे ने पची जयारे पाछा आवया। क्यारे प्रमुक स्वामी माराज एमने कहिऊ। कि हवे आप आखा सत्संग मा विचरण शरू करो। त्यारे एमने मुंबई छोड़िय। अने त्यार थी कोई पन एक स्थान निवासकरीने रया नथी। सत्तत एमनू विचरण चा पन एमनू विचरण एउने एउज चालू रही। एटलो ज भीडो। एम करता करता तारिक 272012 ना दिव से प्रमुक स्वामी माराज पत्र लखी ने महंत स्वामी माराज ने संस्थानी तमाम जवाबदारी स्वामी दिवी। असंस्थाना गुरुपदे ने प्रमुक पदे अपने आपना प्राण प्यारा गुरुहरी महंत स्वामी माराज ने प्राप्ती थाई। इटले 11732016 सुधी सद्गुरुपदे रहिने एमने अत्यंत कष्ट दाई विचरण करिय। अने 2016 थी आज दिवस परियंत ते वो सतत अने सतत आपना सत्संग नी अभिवृद्धी माटे आपना अंतरमा उपास्नानी द्रडता थाई एना माटे विचरण करी रहाजे। अने 210 थी वद्धारे हरी मंदिरों नी मूर्ती प्रतिष्टा करी ने एमने अक्षर पुर्षोत्तम नो जय जय कार करे। अने प्रमुक स्वामी जी माहराज मां होमाई गया। एम आपने पन आपना गुरु हरी महंत स्वामी माहराज ने अंदर जोडाई जय अने समर्पित्थे जय जय श्री स्वामी नाराणी भगवान नी जय। लगर, जए वाब को आपने खचूत्थे झाविश्सने नेकी जय जय को आपना में भवान आपना माहरा हरे जो यां नक्षर एम छोड़ूत्थे जय।